अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को KNOWLEDGE 4 indian. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Ostocalcium Plus टैबलेट के बारे में। इस टैबलेट के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है और क्या प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहले प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो देखिए वन सेवेंटी एट रुपीज़ में जो है आपको ये तीस टैबलेट मिलती हैं और प्राइस जो है समय के अनुसार बढ़ता रहता है। तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। अब ये जो है GSK कंपनी की है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इस Ostocalcium Plus टैबलेट को कहाँ से ख़रीदना है, तो देखिए इसको कोई भी एलोपैथी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हो या फिर आप इसको ऑनलाइन भी सर्च कर सकते हो। अब हम बात करते हैं कंपोजिशन के बारे में, इसमें क्या-क्या है। तो देखिए आपको नाम से ही समझ में आ रहा है ओस्टो calcium, मतलब इसमें आपको calcium फॉस्फेट मिलेगा जो कि रहेगा zero point six four six gram में। इसके अलावा विटामिन d3 मिलेगा जिसको आप कोले कैल्सीफेरॉल भी बोलते हो, और ये रहेगा फोर हंड्रेड इंटरनेशनल यूनिट में। अब हम इसके फ़ायदे के बारे में बात करते हैं। तो देखिए हड्डियां अगर आपकी कमज़ोर हो गई हैं, या फिर मैं बोल सकता हूं कि हड्डियों को ये मजबूत जो है टैबलेट करती है, या फिर आपको ऑस्टियोपोरोसिस है, ऑस्टियो जो है मैलेसिया है, इसके अलावा हम बोल सकते हैं कि आपकी हड्डियां कमज़ोर हो गई हैं या फिर हड्डियों की जो डेंसिटी हो गई है वो कम हो गई है, तो उस कंडीशन में ये आप Ostocalcium Plus टैबलेट ले सकते हो, आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। या फिर आपको अर्थराइटिस है, गठिया की बीमारी है, उसमें ले सकते हो। और अगर आपकी हड्डियों में प्रॉब्लम है, बीमारी है या फिर कमज़ोर हो गई है ना, तो देखिएगा कि आपके पैर दुखेंगे, आपके पैर दुखेंगे या जो है आपकी कमर में दर्द रहेगा या आपके जोड़ों में दर्द रहेगा, ऐसा भी देखा गया है अगर आपको calcium की कमी रहती है तो। इसके अलावा आपके मसल्स को जो है ये मेडिसिन जो है स्ट्रॉन्ग करेगी, मजबूत करेगी और calcium के एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देती है। अब देखिए जो भी हम खाना खाते हैं तो उससे हमको calcium भी मिलता है, लेकिन calcium एब्जॉर्ब होना भी ज़रूरी है हमारी बॉडी में। अगर वो calcium एब्जॉर्ब नहीं होगा तो मतलब हमको कोई फ़ायदा नहीं या फिर हमको calcium नहीं मिलेगा। तो ये जो है calcium को एब्जॉर्ब कराने में भी काफ़ी मदद करती है। इसके अलावा जो लेडीज़ होती हैं, ख़ास तौर से अगर लेडीज़ की उम्र तीस साल से ज़्यादा हो गई है या तीस साल से ज़्यादा हो रही है, तो उस कंडीशन में होता क्या है कि जो हड्डियों से जो calcium होता है ना, वो लॉस होने लगता है तीस साल के बाद, किसमें, लेडीज़ों में ख़ास तौर से। तो उस कंडीशन में लेडीज़ ज़रूर लें अगर उनकी उम्र तीस या पैंतीस से ज़्यादा हो गई है तो। बाकी आप डॉक्टर से सलाह कर सकते हैं। इधर जो है मैंने इसके मेन मेन फ़ायदे थे उनके बारे में बता दिया है। मेनली ये जो है हड्डियों को मजबूत करने के लिए है।
अब बात करते हैं डोज के बारे में, तो देखिए एक टैबलेट आपको सुबह लेना है और एक टैबलेट आपको शाम को लेना है। और देखिए अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो आप अगर एक दिन में एक टैबलेट भी लेंगे तो आपका काम चल जाएगा, अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो। और प्रॉब्लम है तो आपको एक दिन में दो टैबलेट तक लेना पड़ सकती है। अब ये जो है Chewable Tablet है, मतलब चूसने वाली जो है मेडिसिन है, ये टैबलेट है। अब अगर आपको चूसने में दिक्कत होती है तो आप पानी के साथ भी ले सकते हो, इधर कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसको खाना खाने के पहले भी और खाना खाने के बाद भी कभी भी ले सकते हो, लेकिन आधे घंटे का डिफरेंस होना चाहिए। अब इसको मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं, लेकिन बच्चों को देना है तो डॉक्टर की सलाह से, और बड़े बच्चों के लिए है ये, ज़्यादा छोटे बच्चों के लिए ये जो है मेडिसिन या टैबलेट नहीं है। और जो प्रेग्नेंट लेडी है वो प्रेग्नेंट लेडी बिल्कुल ले सकती हैं, लेकिन डॉक्टर की सलाह से लेना है आपको अगर आप प्रेग्नेंट हो तो। अब हम साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो साइड इफेक्ट में जैसे कि नोजिया हो सकता है, या पेट खराब हो सकता है, या फिर किडनी में कोई बीमारी है, या फिर आपको स्टोन है, तो उस कंडीशन में आपको बिना डॉक्टर के सलाह करे बिना इस Ostocalcium Plus टैबलेट को नहीं लेना है। आप कोई दूसरी मेडिसिन आप ले रहे हैं इस टाइप की, जैसे कि कोई calcium की या calcium का कोई सेस है पाउडर ले रहे हैं, तो उसके साथ इसको नहीं लेना है, क्योंकि आपको फिर ओवरडोज हो जाएगा। हाँ ये ज़रूर है, अगर कोई आयरन की, मल्टीविटामिन या फिर कोई एंटीबायोटिक कोई भी मेडिसिन ले रहे हैं तो इनके साथ आप ले सकते हो। आप कब तक लेना है डिपेंड करता है आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर। आप इसको एक से तीन महीने तक लेकर देखें बेस्ट रिजल्ट के लिए, और इसको लंबे समय तक भी लिया जा सकता है, लेकिन डॉक्टर की सलाह से। अब फ़ायदा कब तक देखने को मिलेगा अगर आप ये Ostocalcium Plus टैबलेट लेते हो तो? तो देखिए कम से कम आप इसको एक महीने लीजिए, एक महीने में आपको ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा या अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप ये Ostocalcium Plus टैबलेट लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, और जंक फूड, फास्ट फूड, ज़्यादा ऑयली खाना, बहुत ज़्यादा मीठा, मैदे से बनी चीज़ें, ये सब नहीं खाना है। ये सब आपके हेल्थ के लिए बेकार रहता है। आपको हेल्दी डाइट लेना है और एक हेल्दी लाइफ स्टाइल रखना है। और ज़्यादातर ये भी देखा गया है कि जो वेजिटेरियन है उनमें ज़्यादा calcium की कमी रहती है, अगर हम कंपेयर करें नॉन वेजिटेरियन से तो। तो आपको थोड़ा सा डाइट का ख्याल रखना है और चाहे तो इसको Ostocalcium Plus टैबलेट को लें, काफ़ी फ़ायदा मिलेगा आपको। और देखिए एक्सरसाइज करें, एक्सरसाइज के अलावा जो है आप वॉकिंग वगैरह करें अगर एक्सरसाइज नहीं कर पाते हैं तो। और अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो उसको कम करिए, कंट्रोल करिए, डायबिटीज़ है तो उसको भी कंट्रोल करिए। तो ये मेरी एडवाइस अगर आप फॉलो करोगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा इस Ostocalcium Plus टैबलेट का। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है। और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में KNOWLEDGE 4 indian.